तो दोस्तों एक और नई वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आपके Redmi 7 device में और आपके Redmi Y3 device के लिए इंडिया में जो MIUI 12.5 का ऑफिशियल अपडेट है वो इंडिया में देखने को मिल सकता है या नहीं देखने को मिल सकता। सो गाइस अगर आप लोग Redmi 7 या फिर Redmi Y3 device को यूज करते हैं तो आप लोग इस वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहिए। साथ में अगर आप लोगों ने हमारे इस यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो और ऐसे वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सो गाइस चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अगर आप लोग Redmi 7 device को यूज करते हैं तो आप लोगों को चाइना में जो MIUI 12 update और MIUI 12.5 update दोनों अपडेट देखने को मिल चुका है। साथ में गाइस मैं आपको बता दूं कि आपके Redmi Y3 device के लिए भी चाइना में जो MIUI 12 और MIUI 12.5 का अपडेट है वो रिलीज़ कर दिया गया है। सो गाइस अब हम लोग बात करते हैं इंडिया रिलीज डेट की। सो गाइस मैं आपको बता दूं कि अगर आप लोग Redmi Y3 device को यूज करते हैं, जी हाँ दोस्तों, अगर आप लोग Redmi Y3 device को यूज करते हैं तो आपके डिवाइस में जो MIUI 12 update है और MIUI 12.5 update है वो देखने को नहीं मिलेगा। अब आपके डिवाइस में कोई भी नया अपडेट आएगा ही नहीं। आप लोगों को एंड्रॉयड 10 मिल गया था वही बहुत ही, अब आप लोग इसी पर रहेंगे, आप लोगों को कोई भी नया अपडेट देखने को नहीं मिलेगा। साथ में बात करते हैं Redmi 7 device की, तो कुछ यूजर्स, कुछ यूट्यूबर छोटे मोटे ऐसा कह रहे हैं कि आपके Redmi 7 device के लिए इंडिया में जो MIUI 12.5 का ऑफिशियल अपडेट है वो देखने को मिलेगा। लेकिन गाइस मैं आपको बता दूं कि अभी तक इतने टाइम हो गए हैं MIUI 12 update भी वो लोग कह रहे थे कि मिलेगा, लेकिन नहीं मिला। तो MIUI 12.5 update कैसे मिल जाएगा? MIUI 12 update नहीं मिला तो MIUI 12.5 update भी देखने को नहीं मिलेगा। सो गाइस अगर आप लोग Redmi 7 device को यूज करते हैं और जैसे ही कोई भी इन्फॉर्मेशन आती है MIUI 12.5 update से रिलेटेड, उसका इन्फॉर्मेशन सबसे पहले पाने के लिए आप लोग हमारे Telegram channel technical Shivam ji को ज्वाइन कर लीजिए। उसका जो लिंक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। अगर वह लिंक ओपन नहीं हो रहा तो आप लोगों को सिंपली टेलीग्राम पर Technical Shivam Ji सर्च कर लेना है। तो गाइस फाइनली यही था आज की इस वीडियो में। मुझे उम्मीद है कि यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ जो लोग Redmi Y3 या फिर Redmi 7 device को यूज कर रहे हैं। साथ में हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ऐसे वीडियो देखने के लिए मैं मिलता हूँ आपसे एक नए वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।